Now students, अब आप इसके इंटरनेट पे सॉल्यूशन देखेंगे, लेकिन शायद आपको ना समझ में आ रहा हो, मैं आपको बताऊँ। देखिए बच्चों, इसने कहा 150 workers for engaging to finish a piece of work in a certain number of days. ठीक, मतलब समझिए बच्चों, कोई वर्क है, अब कुछ भी वर्क हो सकता है, कुछ भी वर्क हो सकता है, एम्ब्रॉयडरी का वर्क हो सकता है, जो कढ़ाई करते हैं साड़ी में उसका वर्क हो सकता है, या कहीं झाड़ू लगाने का काम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो कोई भी वर्क है, लेकिन बच्चों जो भी जितना भी वर्क है, है ना, जो भी टोटल वर्क है वो अभी हमें नहीं पता है ना, जो भी टोटल वर्क है वो अभी हमें नहीं पता। तो जो टोटल वर्क है बच्चों, है ना, इस टोटल वर्क को, भाई ये कुछ भी होगा, टोटल वर्क कुछ भी होगा, मैंने बताया ना, चाहे एम्ब्रॉयडरी करने का वर्क हो, चाहे कहीं पे झाड़ू लगाने का वर्क हो, कुछ भी हो, कहीं साफ सफाई का काम हो, कुछ भी हो, ठीक है। सो जो टोटल वर्क है, ठीक, उसने बोला कि ये जो भी टोटल वर्क है इसको 150 लोग एंगेज कर दिए जाते हैं तो इसको फिनिश करते हैं। अच्छा, कितने दिनों में फिनिश करते हैं हमें नहीं पता, कितने दिनों में फिनिश करते हैं हमें नहीं पता। उसने बोला in a certain number of days. ठीक, अच्छा, बहुत अच्छी बात है। अब मेरी बात को ध्यान सुनिएगा बच्चों, मतलब अगर मैं आपसे पूछूँ कि भाई ये टोटल वर्क कितने लोग करते हैं, तो आप बोलोगे 150 लोग करते हैं, सर्टेन नंबर ऑफ डेज में करते हैं, वो नंबर ऑफ डेज हमें अभी नहीं पता, रुक जाइए। लेकिन मैं आपको बताऊँ बच्चों, ऐसे क्वेश्चंस में ना आपको दो तीन बातें ध्यान रखनी। पहली बात ये ध्यान रखनी कि हर एक बंदे की प्रोडक्टिविटी आपको सेम मान के चलना है। अजम्पशन क्या होता है इसमें, ऐसे क्वेश्चन में ध्यान सुनिए बच्चों, प्रोडक्टिविटी अजम्पशन होता है हमारा, हम ये मान के अपने मन में चलते हैं प्रोडक्टिविटी ऑफ ईच पर्सन या ईच वर्कर बोल दीजिए, ईच वर्कर इज सेम, ध्यान सुनिए, इज सेम, करेक्ट, ओके। इसका क्या मतलब है, productivity of each worker is same, मतलब हर एक बंदा सेम काम करता है, एक दिन में हर एक बंदा सेम काम करता है, ओके। ये आपको मान के चलना है, मतलब जितना काम मान लो दो बंदे मान लो, तो जितना काम पहला वाला बंदा करेगा एक दिन में उतना ही काम दूसरा वाला। ऐसा नहीं कि कोई ज़्यादा कर रहा है कोई कम कर रहा है। इसी बात को हम ये मानते हैं क्या, productivity of each worker is same. ठीक, अब सुनिए, ओके नाउ अब उसने बोला कि तो एक काम और कर ले बच्चों, एक काम और कर ले यहाँ पर, जब प्रोडक्टिविटी हमने सेम मान ही ली है तो हम एक काम कर लेते हैं कि एक वर्कर का एक दिन का काम हम मान लेते हैं एक्स है, कितना है अमाउंट में एक्स है, एक्स यूनिट्स, ओके। अब यूनिट का मतलब एक्स जूल काम करता है, अरे भाई मान लो कहीं भागने का काम है या जो भी है। सुनो तो लेट द, ध्यान सुनिए, let the, let the work, let the work done by, ध्यान सुनिएगा, by each worker, by each worker, each worker का मतलब बच्चों एक बंदा, ईच का मतलब वन होता है ना, ठीक। तो एक बंदा एक दिन में कितना काम करता है, सुनिए, let the work done by each worker in in one day, in one day be X. सुन लिया बच्चों, सुन लीजिए। अगर मैं आपसे पूछूँ एक दिन में एक वर्कर कितना काम करता है, तो आप बोलोगे एक्स काम करता है, एक्स, एक्स अमाउंट में काम करता है। एक बंदा एक दिन में एक्स अमाउंट का वर्क करके देता है, ठीक है। चलो अब मैं दो तीन क्वेश्चन आपसे पूछूँ बच्चों, दो तीन क्वेश्चन आपसे पूछूँ, तैयार रहोगे? सुनो ध्यान से। ये बताइए कि अगर एक बंदा एक दिन में एक्स काम करके देता है आपको, ठीक है, तो दो बंदे एक दिन में कितना काम करके देंगे? पहले सुन लीजिएगा आराम से, हाँ सुन लीजिएगा पहले आराम से क्वेश्चन मेरा। मैंने कहा एक बंदा एक दिन में अगर एक्स अमाउंट का वर्क करता है, कितना? एक्स, ठीक है, तो यहीं पे दो तीन सवाल अगर आपसे पूछूँ, मैं कहूँ ये, ये बताइए बच्चों कि ईच वर्कर की जगह अगर मैं टू वर्कर ले लूँ, बस ऐसे ही आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा जरा। अगर मैं बोलूं कि टू वर्कर्स ने वन डे में, एक ही दिन की बात कर रहा हूं लेकिन दो लोग काम कर रहे हैं, इन वन डे एक ही दिन में दो लोग कितना काम करके देंगे बताइए? बोलो बोलो बोलो। एक बंदा एक दिन में एक्स वर्क करता है, एक्स अमाउंट ऑफ वर्क, हाँ, तो दो बंदे एक दिन में, ध्यान, हाँ, एक्स बाय टू क्यों भाई, क्यों बेटा बताना जरा। एक बंदा एक दिन में अगर एक्स अमाउंट ऑफ वर्क करता है, हाँ, तो एक की जगह दो बंदों को आप लगा दीजिए, कंडीशन क्या है बताइए? Productivity of each worker is same ना, तो जितना बंदा पहला, मतलब जितना काम पहला वाला बंदा करता था उतना ही तो दूसरा वाला करके देगा, बस दोनों एक ही दिन में। अब आपने दो बंदे लगा दिए ना, एक की जगह दो लगा दिए, तो एक बंदा एक दिन में अगर एक्स वर्क करता था, एक्स जूल वर्क मान लो भाई, एक्स, एक्स की यूनिट जूल मान लो थोड़ी देर के लिए ना, तो दो बंदे एक दिन में कितना काम करेंगे, इसका डबल कर देंगे, नहीं समझे भाई, सबकी प्रोडक्टिविटी सेम है ना। तो पहले एक बंदा ही पोछा लगा रहा था तो वो एक्स पोछा लगाता था, एक्स अमाउंट में पोछा लगाता था, है ना, या साफ सफाई करता था जो भी है, ठीक। तो दो बंदे अगर भेजोगे तो टू एक्स अमाउंट में वर्क करेगा ना, मानते हो कि नहीं? एक दिन में आप दो लोग काम कर रहे हैं ना, तो डबल पोछा लग जाएगा ना, हाँ, तो फिर ठीक, तो ऐसे समझो आप। तो जब मैं आपसे बोलूँगा कि टू वर्कर एक दिन में कितना काम करेंगे, तो आप बोलोगे sir two into X two X. मैंने कहा अच्छा भाई, आपके पास समझाने के लिए बता रहा हूँ और कोई बात नहीं। फिर मैंने कहा ये बताइए कि अगर थ्री वर्कर काम कर रहे हैं, अगर थ्री वर्कर्स आप भेज दीजिए, तो आप बोलोगे सर कितने दिनों के लिए? मैंने कहा एक दिन के लिए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो एक दिन में, एक दिन इन वन डे, है ना, तीन लोग एक दिन में कितना वर्क करके देंगे बच्चों आपको बताइए भाई, क्या करें, थ्री एक्स, मानते हो कि नहीं इस बात को, जल्दी से बताओ। हाँ थ्री एक्स। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा बच्चों, और बाद में परेशान मत करिएगा, सुनिए ध्यान से। अगर मैं 150 लोगों से एक दिन के लिए काम कर रहा हूं, अब मैंने 150 लोग भेज दिए, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट, ध्यान सुनिएगा। अगर मैंने कितने लोग भेज दिए बच्चों, थ्री नहीं, टू नहीं, एक नहीं, अब मैंने 150 वर्कर भेज दिए, बहुत ध्यान सुनिएगा बच्चों, देखिए बहुत ध्यान सुनिएगा, देखिए 150 यानी कि 150 वर्कर अगर मैं भेज दूँ, बोलूं जा आज काम कर, आज काम करने का मतलब एक दिन काम करवाऊं उन-, उनसे, तो यही अभी मैं चला रहा हूं आपके सामने। 150 वर्कर इन वन डे, 150 लोग एक दिन में कितना काम करके देंगे बच्चों? एक आदमी का एक दिन का काम एक्स यूनिट्स है, दो आदमी का मिलके एक दिन में टू एक्स काम करते हैं, तीन आदमी एक दिन में मिलकर थ्री एक्स यूनिट काम करते हैं, तो 150 लोग एक दिन में कितना काम करके देंगे आपको? 150 एक्स, ठीक है, 150 एक्स, ठीक। ध्यान से स्टेटमेंट को सुनिएगा, 150 लोग एक दिन में इतना काम करते हैं, कितने दिन में? एक दिन में इतना काम करते हैं, ठीक। अब इसको रोक के रखे रहना, अभी हम आपसे बात करेंगे, यहाँ स्टार लगा देते हैं, ठीक है। अब रुक जाइए, अब आइए आगे पढ़ते हैं बच्चों, ठीक है। उसने कहा कि 4 workers dropped in the second day, 4 more worker dropped in the third day and so on. It takes 8 days to finish the work now, sorry it takes 8 more days to finish the work now. अब सुनना मेरी बात को ध्यान से, सुनना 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 सुनना। दो कंडीशंस हैं, ध्यान सुनिएगा। यहाँ लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, थोड़ा समझाना भी मुश्किल है, थोड़ा लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, समझना, समझना बच्चों। पहले क्या था, पहले क्या था, ध्यान सुनिए, पहले क्या था, पहले ना ध्यान सुनो, ये देखिए, ये फर्स्ट डे, बस आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो फर्स्ट डे भी 150 लोग काम पे जाते थे। सेकेंड डे भाई जाएँगे, काम करेंगे, शाम को छुट्टी हो जाएगी, घर चले आएँगे। फिर दूसरे दिन जाएँगे तब भी 150 लोग जा रहे हैं, तीसरे दिन जा रहे हैं तब भी 150 लोग जा रहे हैं। तो पहले ऐसे होता था कि कोई छुट्टी नहीं कर रहा है, है ना, 150 लोग पहले दिन जा रहे हैं, 150 लोग दूसरे। लेकिन जो न्यू कंडीशन है क्वेश्चन की, ध्यान सुनिएगा, जो न्यू कंडीशन है बहुत ध्यान से सुनिएगा बच्चों, यहां पर देखिए जो न्यू कंडीशन है ना, उसमें अब, अब, अब जरा गौर करिएगा। देखिए अब क्या हुआ कि फर्स्ट डे, ठीक है, फर्स्ट डे अगर आप देखोगे तो 150 लोग गए। भाई मैं नहीं कह रहा हूं, ना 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 ना, मैं नहीं कह रहा हूं, उसने कहा कि पहले दिन तो भाई 150 लोग गए होंगे, लेकिन दूसरे दिन, पढ़ो जरा ध्यान से बच्चों, क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है कि यहां पे पढ़िए जरा, देखिए आराम से। उसने कहा कि फोर वर्कर, ये कंडीशन है, four worker dropped in the second day, मतलब दूसरे दिन चार लोग कम जाते हैं। Four worker, four more worker dropped in the third day, तीसरे दिन चार लोग और कम जाते हैं। तो ध्यान सुनिएगा इधर, ये बताइए कि पहले दिन जो न्यू कंडीशन है, पहले दिन 150 लोग जाएँगे, सेकेंड डे कितने लोग पहुँचेंगे काम करने, चार लोग एब्सेंट हो गए, फोर लोग ड्रॉप हो गए ना, तो इसमें से फोर माइनस करना जरा, अब आपके पास 146 लोग पहुँचेंगे काम करने, बताइए। अब ध्यान से सुनिएगा बच्चों, अगर मैंने बोला भाई थर्ड डे कितने लोग गए काम पे, तो इसमें से फोर माइनस कर दीजिए, चार लोग और नहीं जाएँगे, चार चार ड्रॉप कर रहा है, ठीक। तो अब कितने लोग जाएँगे, 140 लोग जाएँगे। इसी तरीके से आगे पूछूँ अगर फोर्थ डे कितने लोग जाएँगे तो आप बता सकते हो मुझे, 142 में से आप माइनस कर दोगे फोर तो 138 लोग जाएँगे। ठीक है भाई, रुको जरा आराम से, आराम से रुकिए जरा, समझिएगा बच्चों पहले आराम से। देखिए यहाँ एक लाइन तो ड्रॉ कर ही दी हमने। तो पहले ऐसा होता था इनिशियली, इनिशियली ऐसे होता था कि हर एक दिन 150 लोग 150 लोग 150 लोग काम पे जाते थे। लेकिन अब न्यू कंडीशन क्या हो गई कि पहले दिन तो 150 लोग, दूसरे दिन 146, तीसरे दिन 142 एंड चार चार लोग इसी तरीके से ड्रॉप होते हैं। अब सुनो, अब उसने हमसे बोला है, बहुत ध्यान सुनिएगा, अब उसने हमसे बोला है, उसने हमसे बोला है कि ध्यान सुनिए, जब ऐसा अगर होता है चार चार लोग ड्रॉप करते हैं तो कंडीशन, ये भी कंडीशन है आपकी, है ना, तो इट टेक्स, ध्यान से सुनिए बच्चों, उसने बोला it takes eight more days to finish the work now. मतलब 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 जो न्यू कंडीशन है, जब चार चार लोग ड्रॉप हो जाते हैं ना तो आठ दिन ज्यादा लगते हैं। नहीं समझा, आठ दिन ज्यादा लगेंगे, पहले की कंडीशन में आठ दिन ज्यादा लगते हैं। अब मतलब समझो, ये बताइए, ये बताइए बच्चों, अगर ऐसी सिचुएशन है तो पहले के कंपैरिजन में अब आठ दिन ज्यादा लगते हैं उसी काम को करने के लिए, जो भी काम होगा उसको कंप्लीट करने के लिए अब आठ दिन ज्यादा लगते हैं, क्योंकि भैया लोग छोड़ के जा रहे हैं तो ज्यादा दिन तो लगेंगे, ठीक। तो ध्यान से सुनिएगा, ध्यान सुनिएगा, उसने हमसे पूछा है, ध्यान सुनिएगा, उसने हमसे पूछा find the number of days in which the work was completed, find the number of days in which the work was completed. तो ये क्वेश्चन किसके लिए किया हुआ है उसने कि find the number of days in which the work was completed. ये क्वेश्चन किया है सेकंड वाली कंडीशन के लिए, न्यू वाली कंडीशन के लिए कि भैया अगर चार चार लोग छोड़ के जाते हैं तो बताओ कितने दिनों में काम कंप्लीट हो जाएगा। ध्यान से सुनिए, अगर चार चार लोग छोड़ के चले जाते हैं तो बताओ कितने दिनों में काम कंप्लीट हो जाएगा। तो हमने कहा कि अगर चार चार लोग छोड़ के जाते हैं तो माना कि एन डेज में काम कंप्लीट हो जाता है। ध्यान से सुनिए भाई, मैं इधर ही लिख रहा हूं, इसका मतलब इस कंडीशन के लिए एन डेज में काम हो जाता है। सुनो, let the, let the number of days taken, let the number of days taken be small n in, in new situation या new condition, in new situation, in new situation. मतलब जब चार चार लोग छोड़ के जा रहे हैं ना, तो अब हम अपने मन से मान रहे हैं एन कोई नंबर होगा, हमें नहीं पता, हम कह रहे हैं भैया मान लो चार चार लोग छोड़ के जा रहे हैं तो अब एन डेज में काम पूरा हो जाता है, एन कोई नेचुरल नंबर होगा, एन डेज में काम पूरा हो जाता है। भाई ये बताना जरा, न्यू कंडीशन में अगर एन डेज में काम पूरा हो जाता है तो पुरानी वाली कंडीशन में जब हर एक दिन 150, 150, 150 लोग जाते थे, ध्यान सुनिएगा, तो आठ दिन कम लगेंगे ना। नहीं समझा, फिर से सुनो भाई, नहीं, नहीं समझा, सुनो भाई, अगर तुमने बोला ये वाली कंडीशन में एन डेज लगते हैं तो यहां तो कम ही टाइम लग रहा होगा ना, कितना कम, जितना ये लोग ज्यादा लेते हैं। तो यहां पर मतलब इस कंडीशन में वो कह रहा है आठ दिन ज्यादा लगते हैं। सुन लो ध्यान से, इस कंडीशन में आठ डेज अगर ज्यादा लगते हैं जब लोग छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, तो जब नहीं छोड़ के जा रहे थे तो इसके कंपैरिजन में आठ दिन कम लगेंगे ना। मतलब इसमें अगर एन डेज लग रहे हैं तो इस कंडीशन में एन माइनस एट डेज लगेंगे कि नहीं लगेंगे बताओ।
ये कौन कौन डाइजेस्ट कर पाया? बड़ी आसान बात बोली भाई मैंने, नहीं समझे आप। अच्छा बच्चे पता क्या बोलेंगे? बच्चे बोलेंगे सर आपने यही वाली कंडीशन में सर एन डेज क्यों मान रहे हो सर? तो मैं बोलूँगा भाई देखो, जो सवाल में पूछा है उसको ही तो एन मानूँगा, कर तो आप कैसे भी सकते हो, लेकिन आसान तरीका क्या है? सवाल में उसने बोला कि ये बताओ कि जब चार चार लोग छोड़ के जा रहे हैं तो बताओ काम कितने दिन में कंप्लीट हो जाएगा। तो हमने कहा भाई जब चार चार दिन में लोग छोड़ के जा रहे हैं तो एन डेज में काम कंप्लीट हो जाएगा। बात समझ रहे हो? तो हमने इसको एन मान लिया, लेकिन उसने क्वेश्चन में ये कहा, पढ़ लो, उसने कहा कि अगर चार चार लोग छोड़ के जा रहे हैं, पढ़ो, कह रहा four worker drops in the second day, four more worker drop in the third day and so on, कह रहा अगर इसी तरीके से चलता रहे तो it takes eight more days to finish the work now. मतलब अब आठ दिन ज्यादा लगते हैं, आठ दिन ज्यादा लगते हैं, मतलब ये जो एन है, है ना, ये हमें बता रहा है कि ये लोग एन डेज में काम, मतलब अब एन डेज में काम फिनिश होता है न्यू कंडीशन में, तो भाई अब आठ दिन अगर ज्यादा लगता होगा तो ये वाली कंडीशन में आठ दिन कम लगता होगा, क्योंकि डेली 150 150 लोग आ रहे हैं। मतलब समझो ये वाली कंडीशन में, हेंस ये वाली जो कंडीशन है initially, hence number of days required, hence number of days required to finish, to finish the total work, the total work be, be n minus eight days. कौन कौन डाइजेस्ट कर पाया जल्दी बताना भाई, और जो जो नहीं डाइजेस्ट कर पाए तो एक बार बताऊँ, सुनो। इस कंडीशन में एन माइनस एट डेज आप कह रहे हो लग रहा है, हमने कहा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन जितना टाइम यहाँ लग रहा था, कितना लग रहा था, एन माइनस एट डेज। अगर उसमें हम लोग आठ दिन ज्यादा कर दें, क्योंकि अब आठ दिन ज्यादा होता है, तो पुराना जितना टाइम लग रहा था उसमें अगर एट ऐड कर दें भाई तो ये वाला टाइम आ जाएगा। आया ना एन डेज? बताइए क्या आपने डाइजेस्ट की इस बात को, क्या आपने डाइजेस्ट करी? बस यही आपको डाइजेस्ट करना था। अब तो कुछ है ही नहीं, अब तो कुछ है ही नहीं। अब ध्यान से सुनिएगा, अब ध्यान से सुनिएगा, आ जाइए।
सर एक और बार
क्या बता दूँ,
मतलब सर इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया।
क्या कंफ्यूजन हो गया बताओ। अगर न्यू कंडीशन में एन डेज लगते हैं, है ना, तो पुरानी वाली कंडीशन में एन माइनस एट डेज लगते होंगे। क्यों? क्योंकि उसने हमें,
ये रिक्वायरमेंट एक दिन में एक बंदा एक काम करता है।
अरे वो छोड़िए आप, अभी आप पहले मुझे ये बताइए कि हम ये भी मान रहे हैं कि जब चार चार लोग ड्रॉप होते हैं तो भाई कोई तो नंबर ऑफ डेज होंगे ना जिसमें काम फिनिश हो जाता है, तो हमने कहा एन डेज में काम फिनिश हो जाता है, समझे? तो अगर अभी अगर अभी एन, हाँ अगर अभी एन डेज, वो छोड़िए पुराना वाला पैटर्न आप वो छोड़ो, अभी वहाँ पर आएँगे। अगर अभी एन डेज लगते हैं जब चार चार लोग छोड़ के जाते हैं, तो जब डेली 150 150 लोग आ रहे थे तो कितना दिन लगता होगा? इनसे तो कम ही लगता होगा ना, कितना कम लगता होगा? आठ दिन कम लगता है ना। तो ये इस कंडीशन में अगर एन डेज हैं तो यहाँ एन माइनस एट डेज लगेंगे ना, बोलो हाँ सही है।
सर एक इसको ये भी कर सकते हैं ना, जब ये कंसीडर करें कि एक बंदा।
एक ही दिन में एक ही टाइम सेम अच्छा।
अरे भाई प्रोडक्टिविटी मैंने सेम कर दिया, आप देख लीजिए। ठीक, मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं है, है ना बच्चों, कोई डाउट नहीं है। और एक चीज़ और वेरीफाई मैंने आपको करा दी, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन अगर आप जाओगे ना तो उन्होंने बोला भैया देखो जितना टाइम पहले लगता था ना, मैंने कहा अच्छा कितना लगता था, एन माइनस एट, तो कह रहा अब आठ दिन ज्यादा लगते हैं, तो पहले अगर एन माइनस एट डेज लग रहे थे तो अब कितने डेज लगने चाहिए, एन माइनस एट में एट जोड़ना पड़ेगा, तो एट से एट कट जाएगा, तो एन डेज ही तो आएगा। तो अजम्पशन लेना है। अब वापस पीछे आइए जरा, कहानी जहां छोड़ा था मैंने, सुन लो ध्यान से जरा, जहां छोड़ा था। एक सवाल मेरा आपसे ये बताओ भाई, लोग चार चार छोड़ के जाएं और चाहें ना जाएं, टोटल वर्क तो वही रहेगा, बोलो हाँ, बोलो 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 भाई, जो काम करना है झाड़ू लगाने का वो तो करना ही होगा, टोटल वर्क कॉन्स्टेंट रहेगा, यस और नो जल्दी से बताइए, टोटल वर्क तो कॉन्स्टेंट रहेगा ना। हाँ, तो टोटल वर्क कभी चेंज नहीं होगा यहाँ भाई। अगर एम्ब्रॉयडरी करनी है तो वो तो करनी करनी पड़ेगी, काम तो पूरा करके देना पड़ेगा, चाहे एन डेज में करें चाहे एन माइनस एट डेज में, कंपनी को काम तो पूरा करके देना पड़ेगा, ऐसा आप समझो। ठीक, तो सुनो जरा ध्यान से, अब सुनो। तो हमने कहा अपने मन में चुपके से हमारे दिमाग में तुरंत आया, हमने कहा अरे टोटल अमाउंट ऑफ वर्क तो फिक्स रहेगा, टोटल अमाउंट ऑफ वर्क तो क्या रहेगा, फिक्स रहेगा, बोलो हाँ, मतलब वो कौन, वो नहीं चेंज होगा भैया, जो काम करना है वो तो करना ही है। अब सुनो इधर आओ, अभी आपको मैंने यहाँ छोड़ा था, आ जाइए जरा, अभी मैंने आपको यहाँ छोड़ा था, आइए जरा सुनिए, 150 वर्कर एक दिन में कितना काम करते हैं बोलिए, 150 इंटू एक्स, हाँ तो ये 150 लोग एक दिन में इतना काम करते हैं, रुक जाइए, लेकिन according to the condition number one कहां गई हमारे पास, ये देखिए, मतलब इनिशियली 150 लोग कितने दिनों तक के लिए काम में जाते थे बताना जरा, इनिशियल कंडीशन में, हाँ एन माइनस एट डेज। अब सुन लेना ध्यान से, आप ही बता रहे हो मैं नहीं बता रहा हूँ, तो सुनिए ध्यान से, ये भाई इधर आना जरा, तो ये वाली कंडीशन में ध्यान सुनिएगा, थोड़ा खिसकाना पड़ेगा, जगह की भी कमी, देखो आराम से तसल्ली से लेना, देखो ए इसको हमने इधर किया है ना। अब हमने आपसे क्या कहा, यहाँ हमने अभी आपसे जो पीछे बात करी थी वही बात मैं यहाँ पर कर रहा हूँ कि 150 वर्कर एक दिन में कितना काम करके देते हैं आपको, 150 worker in one day 150 x work, 150, ध्यान सुनिएगा, 150 वर्कर्स को अगर एक दिन तक काम कराया जाए, only for one day, only for one day तक, एक दिन तक अगर काम कराया जाए तो ये आपको पता है कितना काम करके देंगे, 150 इंटू एक्स काम करके देंगे। यस सर, लेकिन फर्स्ट वाली कंडीशन में तो भाई 150 वर्कर पहले दिन भी गया, दूसरे दिन भी गया, तीसरे दिन भी गया, ऐसे करते करते कितने दिनों तक गया, एन कोई नंबर होगा ना, हम क्या करें, तो एन माइनस एट डेज तक गया ना, एन माइनस एट डेज तक गया ना। तो सुनो, अगर 150 वर्कर एक दिन में इतना काम करते हैं तो 150 worker n minus eight days में कितना काम करेंगे, इसको एन माइनस एट से मल्टीप्लाई कर दो, कौन कौन डाइजेस्ट कर पाए, अगर नहीं कर पाए तो फिर से सुनो भाई, 150 वर्कर का एक दिन का काम कितना है, इतना, तो 150 वर्कर का दो दिन का काम कितना होगा, 150 वर्कर का दो दिन का काम कितना होगा, दो दिन का, ये डे लिखा हुआ है संभाल लेना, इसको दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। तो ये तो आपको समझ में आ रहा, तीन दिन का काम कितना होगा, मतलब 150 वर्कर को तीन दिन के लिए काम में भेजो तो तीन इंटू वन पचास, वन फिफ्टी इंटू एक्स होगा, तो 150 वर्कर तो एन माइनस एट डेज, क्योंकि काम फर्स्ट कंडीशन में कितने दिनों में खत्म हो रहा है, एन माइनस एट डेज में ना। तो फर्स्ट कंडीशन के अकॉर्डिंग अगर हम 150 वर्कर से एन माइनस एट डेज तक वर्क करवाएँ तो हम इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, हम इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एन माइनस एट से करेंगे ना, ठीक। तो सुनो ध्यान से, हम यहां पर आओ, अब ध्यान से सुनना जरा, देखो बस यही बात लिख लीजिए, यही बात लिख लीजिए कि 150 वर्कर्स को अगर हम कितने दिनों तक भेजें काम पे, बोलो, एन माइनस एट डेज तक अगर हम काम पे भेजें तो हमें कितना काम मिलेगा, हमें मिलेगा, ध्यान सुनिएगा बच्चों, एन माइनस एट है ना, डॉट का मतलब मल्टीप्लाई होता है, डॉट वन फिफ्टी इंटू एक्स, बोलो हाँ, एन माइनस एट से इसको मल्टीप्लाई करोगे, डाइजेस्ट कर लिया, डाइजेस्ट कर लिया, बताओ, ठीक। अब सुनो, यही तो टोटल वर्क है, यही तो टोटल वर्क है। सर कैसे? सर ऐसे कि आप ही तो अभी अकॉर्डिंग टू द कंडीशन आप ही तो कह रहे हो कि 150 वर्कर केस नंबर वन में पहले दिन जाते हैं, दूसरे दिन जाते हैं, हमने कहा कितने दिन जाते हैं, तो आपने कहा एन माइनस एट डेज। तो अगर 150 worker n minus eight days तक जाते हैं तो वर्क कंप्लीट हो जाता है। तो वही चीज तो है कि 150 वर्कर अगर एन माइनस एट डेज तक गए तो ये जो वर्क आया है, ये जो वर्क आया है यही तो टोटल वर्क है। बोलो हाँ, बोलो हाँ, यही तो टोटल वर्क है। तो एक बार टोटल वर्क आपने केस नंबर वन में निकाल लिया, मतलब ये वाली कंडीशन में, और एक आप निकालो टोटल वर्क कहां, केस नंबर टू में, दोनों को इक्वेट कर दीजिए, एन की वैल्यू आ जाएगी। अब सुनो इधर आओ, केस नंबर टू में आना जरा, सुनना ध्यान से, इधर सुनो बच्चों ध्यान से। ये बताइए 150 वर्कर एक दिन में कितना काम करके देंगे? 150 वर्कर पहले, हाँ सुन लीजिए, 150x, भाई 150 वर्कर को पहले दिन काम पे भेजिए, भेजो भेजो भेजो, कितना आएगा काम, 150x। सुनना ध्यान से, यहां पे हम जब टोटल वर्क निकाल रहे हैं, हम यहां पे क्या निकाल रहे हैं, टोटल वर्क जब निकाल रहे हैं तो हमने कहा अच्छा पहले दिन इतने वर्कर गए 150, तो 150 लोग कितना वर्क करके देंगे, 150 इंटू एक्स। सुनो अभी क्या काम खत्म हुआ? नो सर, क्योंकि पहले ही दिन 150 वर्कर अभी गए हैं बस। अब दूसरे दिन भी तो कुछ लोग जाएंगे, वो भी तो वर्क करेंगे, तो 146 लोग, 146 लोग एक दिन में कितना काम करके देंगे, क्योंकि दूसरे दिन जाएंगे तो दूसरा दिन, दिन तो एक ही है ना, नहीं समझे?
अरे भाई ये फ़र्स्ट डे की कहानी है, फ़र्स्ट डे इतना काम हुआ तुम्हारा 150 लोगों के द्वारा। सेकेंड डे तुम्हारे पास कितना काम होगा, सेकेंड डे तुम्हारे पास कितना काम होगा बताना आप, क्योंकि सेकंड, हाँ क्योंकि 146 लोग काम पे गए ना भैया, लेकिन 146 लोग का एक दिन का ही काम निकालोगे क्योंकि सेकंड डे ही उन्होंने काम किया है बस, ठीक। तो सेकंड डे जो तुम्हें काम मिलेगा वो मिलेगा एक सौ छियालीस इंटू एक्स। हमने कहा भाई ये बताओ क्या काम कंप्लीट हुआ, आपने कहा नहीं सर काम तो नहीं कंप्लीट हुआ। हमने कहा अच्छा। हमने कहा थर्ड डे, तो आपने कहा सर थर्ड डे तो 142 ही लोग जाएँगे। हमने कहा अच्छा, तो हमने कहा काम कितना करके देंगे, तो 142 इंटू एक्स, क्योंकि 142 एक दिन के लिए तो जाएँगे, तो चेक करो ना 142 लोग अगर तीसरे दिन जाएँगे, तीसरा दिन एक ही दिन तो होगा, तो 142 अगर जाएँगे एक दिन के लिए तो वो कितना काम करके देंगे, 140 इंटू एक्स, ठीक, 140 इंटू एक्स। इसी तरीके से अब मेरी बात को ध्यान सुनना, बहुत तसल्ली से सुनिएगा, डॉट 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 तो मैंने लगा दिया है, लेकिन अगर मैं आपसे पूछूँ कि ये कितने टर्म्स हैं, मतलब कितने दिनों तक ये कार्यक्रम चलेगा, तो आप बोलोगे sir first day, second day, third day, sir fourth day, fifth day, sir N days तक काम चलेगा। सर कैसे? अरे आपने ही तो माना था कि ये वाली कंडीशन में जब चार चार लोग छोड़ के जा रहे थे तो काम को फिनिश होने में कितने दिन लगते हैं, एन डेज लगते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब अगर मैं आपसे पूछूँ कि ये फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है, फर्स्ट डे का काम, सेकंड डे का काम, थर्ड डे का काम, तो भाई कितने दिनों तक काम करना पड़ेगा, एन डेज तक, यानी कि ऐसा ही एन डेज तक होता रहेगा। यानी कि ये एक एपी बन रही है, लेकिन इस एपी में टोटल कितने टर्म्स होंगे, N number of terms, N number of terms. कौन कौन डाइजेस्ट कर पाया इस बात को, जल्दी से बताना जरा भाई, चेक करना जरा। ये एक एपी बन रही है ना, चार चार का गैप आ रहा है, फोर एक्स फोर एक्स का, इसमें मैंने बोला कितने टर्म्स हैं, तो आप बोलोगे उतने ही टर्म्स होंगे जितने नंबर ऑफ डेज काम चल रहा है। तो कितने नंबर ऑफ डेज में काम फिनिश होता है, एन डेज में, एन कोई नंबर होगा, ठीक। तो first term, second term, third term, ऐसे करते करते एन टर्म्स आपके पास आएँगे, ठीक। अब ध्यान सुनिएगा, ये बताइए कि अगर ऐसा ही एन दिनों तक चलता रहा तो टोटल वर्क तुम्हें मिलेगा, बोलो हाँ, बोलो बोलो हाँ। और टोटल वर्क तो यहां निकाल चुके हो ना, टोटल वर्क तो यहां निकाल चुके हो ना, तो ये वाले टोटल वर्क की जगह, क्योंकि टोटल वर्क तो कांस्टेंट रहेगा, वो थोड़ा ना चेंज हो जाएगा, तो टोटल वर्क एक बार यहां से निकाला और एक बार इतने लोगों का एक दिन का काम, इतने लोगों का एक दिन का काम, इतने लोग, ऐसे करते करते एन टर्म्स का सम करेंगे तब भी टोटल वर्क मिलेगा। तो ये भी टोटल वर्क है, ये भी टोटल वर्क है, इक्वेट कर देंगे तो एन की वैल्यू आ जाएगी। तो ध्यान सुनिएगा, टोटल वर्क हो गया आपके पास एन माइनस एट, ध्यान सुनिएगा, into one fifty into x, है ना, जो यहां से निकाला था रखा, इक्वल टू आराम से, तसल्ली से, तसल्ली से, यहां ब्रैकेट एक लगाइए ऐसे करके, ठीक। फर्स्ट टर्म में एक्स है, सेकंड टर्म में एक्स है, थर्ड टर्म में एक्स है, तो एक्स तो कॉमन आ रहा है, तो हमने एक्स कॉमन ले लिया। तो हमें क्या दिखाई पड़ा ब्रैकेट में, 150 प्लस 146 प्लस 142। हमने कहा भाई ये बताओ हर एक टर्म में एक्स था इसलिए आपने एक्स कॉमन ले लिया। हमने कहा अब बताओ कितने टर्म्स हैं, ऐसे डॉट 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 करके कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं, तो आपने कहा सर एन टर्म्स हैं। सर इसमें भी क्या है सर, एन टर्म्स हैं, ठीक। अब नेक्स्ट पेज पे आइए, जैसे ही एक्स आपने कॉमन लिया तो इधर भी x, इधर भी x आपका कैंसिल हो गया। अब इक्वेशन क्या बन रही है, n माइनस एट, ध्यान देंगे स्टूडेंट्स, ये देखिए n माइनस एट है ना into one fifty
समझ।
is equals to क्या चीज, क्या हो गया, कोई दिक्कत है क्या? हम्म, अब देखो जरा, ये जो बच्चों आपकी एक एपी आ रही है, एक्स तो चला गया, तो अब राइट हैंड साइड बस यही तो बचा आपके पास, ये एक एपी है, ठीक। तो ये देखिए आपके पास 150 प्लस 146 प्लस 142, अब प्लस करके हम लोग क्या करेंगे, डॉट डॉट डॉट, ध्यान सुनिएगा, हमने कहा कि भाई इसमें कितने टर्म्स हैं, तो आपने बोला सर यहाँ से यहाँ तक टोटल एन टर्म्स हैं, हमने कहा ठीक है, हमने कहा ठीक है, ये कितने टर्म्स हैं, एन टर्म्स हैं, तो नंबर ऑफ टर्म्स भी पता चल गए। अब ये एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है जिसका फर्स्ट टर्म कितना है, 150 है ना, और अगर आप कॉमन डिफरेंस निकालोगे बच्चों, ये तो सबको आता होगा ना, A two minus A one, one forty six minus one forty six minus one fifty बच्चों यदि आप करेंगे तो डी आपके पास माइनस फोर आएगा, ठीक। क्या आपको एन टर्म्स का सम का फॉर्मूला आता है? यस सर, तो लगा दीजिए भाई जरा इधर, ध्यान सुनिए, इसका यहाँ से यहाँ तक एन टर्म्स का सम हमारे पास फॉर्मूला होता है एन बाई टू, ध्यान सुनो पहले फॉर्मूला आपको दिखा रहा हूँ, in the bracket two plus N minus one into D हमारे पास होता है, यही होता है, तो भाई अभी लगा लो, कोई दिक्कत नहीं। लेफ्ट हैंड साइड जो है उसको इसी तरीके से कॉपी कर लीजिए, एन माइनस एट, और देखो डॉट का मतलब मल्टीप्लाई होता है, आप लोग को पता है, तो मैंने यहाँ मल्टीप्लाई लगाया, ठीक। अब सुनो, अब मुझे एन की वैल्यू निकालनी है, बाकी सब कुछ मुझे पता है, तो चेक करते हैं बच्चों, N minus eight into one fifty is equals to ये वाला एन ऐसे ही रहेगा, अपॉन में टू ऐसे ही रहेगा। आप जरा ध्यान दीजिएगा, ये टू इंटू बच्चों आपके पास ए कितना है, ए है वन फिफ्टी, ध्यान दीजिएगा आराम से पहले, ठीक। अब थोड़ा से ध्यान दीजिएगा बच्चों, ये आपके पास प्लस है, ठीक, एन तुम्हें निकालना है। अब सुनो, डी की वैल्यू कितनी है, डी कितना है, माइनस फोर, बोलो हाँ, कोई समस्या इसमें, कोई समस्या नहीं। अच्छा ये बताइए बच्चों, अगर इस माइनस फोर को पीछे से मल्टीप्लाई करूँ, चाहे आगे से, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यानी कि देखिए क्या करने जा रहा हूं, एन माइनस एट, ये कैलकुलेशन तो सभी बच्चों को पता है ना, टेंथ क्लास के बच्चे हो आप लोग। देखिए टू इंटू वन फिफ्टी, अब ध्यान से सुनो, इसी माइनस फोर को आगे ले आऊं तो ये वाला प्लस माइनस में चेंज हो जाएगा, तो minus four into N minus one, नहीं समझा, अरे प्लस माइनस माइनस और four into N minus one, ठीक। अब देखिए, अब सर ऐसा आपने क्यों किया, ऐसा भाई मैंने इसलिए किया क्योंकि अब ये वाले फोर को मैं क्या लिखूंगा, टू इंटू टू, बोलो हाँ, अरे कॉमन ले लो ना, ये देखिए, तो बस इस माइनस फोर को आगे ले आए तो प्लस हो गया माइनस, और फोर को लिखा टू इंटू टू। सर क्यों, इसलिए सर क्योंकि ये यहाँ फर्स्ट टर्म है और ये सेकंड टर्म, टू कॉमन आ रहा है, यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू कॉमन आ जाएगा। सर क्यों कॉमन ले रहे हो, अभी पता चलेगा, रुकिए। N minus eight into one fifty is equals to N by two into first term से भी टू बाहर और in the bracket one fifty बचेगा यहाँ पर, ठीक, और माइनस, अब ध्यान दीजिएगा जरा, ये टू आपका बाहर चला गया, एक चला गया ना तो एक बचेगा, तो two in the bracket N minus one, ठीक, एक टू से एक टू आपके पास जाएगा, ठीक है, और यहाँ से आएगा n minus eight into one fifty, है ना, इसीलिए मैंने टू कॉमन लिया ताकि ये वाला टू हट जाए, है ना बच्चों। अब देखिए n in the bracket one fifty, उसके बाद minus two into n minus two n, भाई ये तो कर लोगे ना, minus two into n minus two n और माइनस माइनस प्लस, तो आएगा आपके पास प्लस टू आ जाएगा आपके पास। चेक करना जरा, ठीक, तो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से। अभी भी पता है आप ज़्यादा सॉल्व करने के चक्कर में मत पड़ो, मैं आपको बताता हूँ आप क्या करो। देखो पहले ना कॉमन लेने पे विश्वास रखिए, एन माइनस एट, जिससे कि कैलकुलेशन थोड़ी छोटी हो जाए, तो n minus eight into one fifty, देखिए बच्चों, अरे भाई आ जाओ, ठीक, एन माइनस एट, इधर वन फिफ्टी लिखा था जिसको मैंने टू इंटू सेवेंटी फाइव लिख दिया, चेक कर लो आराम से, वन फिफ्टी को टू इंटू सेवेंटी फाइव लिख दिया कैलकुलेशन को ईजी करने के लिए, ठीक। फिर यहाँ से देखोगे आप तो एन है बाहर आपके पास, ठीक, और अंदर बच्चों ध्यान से प्लीज, ध्यान से देखिए क्या लिखा है, वन फिफ्टी, आप इसमें से चाहो तो टू कॉमन ले लो, आप इसमें से टू कॉमन ले लो तो वन फिफ्टी की जगह सेवेंटी फाइव बचेगा, या आप डायरेक्ट एक और काम कर सकते हो, one fifty plus two one fifty two कर लो, ऐसे कर लो ना, ठीक, तो one fifty plus two one fifty two हो गया और माइनस में टू एन हो गया। अब यहाँ से टू कॉमन लीजिए और टू से टू काट दीजिए, तो देखिए n minus eight into two into seventy five is equals to first term second term में से टू कॉमन, टू आएगा बाहर एन के सामने, तो यहाँ बचेगा सेवेंटी सिक्स मेरे ख्याल से और माइनस एन, चेक कर लीजिएगा, टू सिक्स ट्वेल्व, टू सेवन, ठीक है। अब आपको पता है क्योंकि टू मल्टीप्लाई करो तो ये वाले टू से ये वाला टू जाएगा, है ना। अब थोड़ा सा ईजी हमें लग रहा है, n into seventy five, seventy five n minus eight into seventy five, तो ये हमें करना पड़ेगा लग रहा है ना, ठीक है। तो एट इंटू सेवेंटी फाइव अभी ऐसे रखते हैं, रुक जाओ, एट इंटू सेवेंटी फाइव ही रखते हैं, इज इक्वल्स टू यहाँ बचा एन, एन को अंदर भेजो तो एन इंटू सेवेंटी सिक्स यानी कि सेवेंटी सिक्स एन और माइनस एन इंटू एन होता है आपके पास एन स्क्वायर, ठीक है बच्चों। चलो इसको सॉल्व ही करना पड़ेगा, क्या करोगे, मेरे ख्याल से 600 आएगा क्या, पचहत्तर इंटू आठ करिए, आठ पच्चीस चालीस, चार छप्पन छः सौ, ठीक, तो यहाँ से आ गया छः सौ, तो पचहत्तर एन माइनस छः सौ, ठीक, is equals to seventy six n minus n square. N square को इधर लेके आओगे तो पॉजिटिव होगा, ध्यान दीजिएगा बच्चों, सेवेंटी सिक्स को इधर लेके आओगे तो पहले से ही यहाँ सेवेंटी फाइव एन था, है ना, अब तो कर लोगे, सेवेंटी फाइव एन था और ये इधर आएगा सेवेंटी सिक्स तो माइनस का सेवेंटी सिक्स एन हो जाएगा और माइनस का सिक्स हंड्रेड तो लेफ्ट हैंड साइड था ही, इज इक्वल्स टू जीरो। अब सुनिएगा ध्यान से, तो एन स्क्वायर इन दोनों में से हमें मतलब लाइक टर्म्स हैं तो seventy five minus seventy six one n, one n का मतलब एन आपके पास बचेगा और minus six hundred is equal to zero. अब सुनो जरा ध्यान से बच्चे, ये वाले फैक्टर क्या क्लास में नहीं कराए हैं, 600 को ऐसे दो पार्ट्स में ब्रेक करिए कि एडिशन या सब्ट्रैक्शन पर माइनस वन आए। बताइए प्राइम फैक्टराइजेशन से 24 और 25 किसको किसको याद आया बताइए, कहीं रिवीजन सीरीज में आपने कहीं देखा होगा। 600 बड़ा फेमस नंबर है जिसको 24 और 25 में तोड़ा जाता है। यहाँ प्राइम फैक्टराइजेशन करके हमने पेयर बनाए थे, याद है बताइए, दो और ये 300, ठीक, दो ये 150 और आपके पास दो और ये पचहत्तर, ठीक, फिर तीन और ये इस तरीके से, ठीक, फिर 25 मैंने एक ही साथ लिख दिया था, पाँच पचम पच्चीस, पाँच पचम पच्चीस, तो मैंने आपको बोला था इन सबको एक साथ लोगे तो 24 बनेगा, two two four three, two two four two the eight, three twenty four और पाँच पचम पच्चीस, चौबीस माइनस पच्चीस आप करोगे, ठीक है, तो माइनस वन आएगा आपके पास, तो प्लस का चौबीस एन, इसको स्प्लिट कर रहे हैं माइनस एन को, माइनस एन को लिखेंगे चौबीस एन और माइनस का पच्चीस एन, ठीक, माइनस छः सौ। किसको किसको याली कैलकुलेशन याद है बताइए, ये प्रोसेस किसको याद आ रहा है, याद है ना? बस अब कर लीजिए, इन दोनों में से आप एन कॉमन लोगे तो आएगा एन प्लस ट्वेंटी फोर, और इन दोनों में से आप माइनस ट्वेंटी फाइव कॉमन लोगे तो यहाँ पे आएगा एन और प्लस ट्वेंटी फोर। चेक करना जरा, ठीक, अब तो आप समझदार हो बच्चों, यहाँ से क्या आ जाएगा एन प्लस ट्वेंटी फोर, ठीक, और एन टू आपके पास बचेगा एन माइनस ट्वेंटी फाइव, ठीक, इज इक्वल्स टू ज़ीरो. तो देखिए बच्चों, यहाँ से आप एन प्लस ट्वेंटी फोर को अगर जीरो करोगे तो बात बनेगी नहीं, क्योंकि एन की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फोर आ जाएगी, ठीक, और नंबर ऑफ डेज नेगेटिव हो नहीं सकते, तो एन माइनस ट्वेंटी फाइव को जीरो रखोगे तो N is equal to twenty five. Sir हमें क्या निकालना था, हमें भाई ये बताना था कि न्यू कंडीशन में जब चार चार लोग ड्रॉप कर रहे हैं तो कितना टाइम लगेगा, पच्चीस दिन। आंसर चेक कर लो भाई, ठीक है, पच्चीस दिन। सो द आंसर इज,
सर इसमें एक
रुक जाओ भाई एक सेकेंड जरा बताने तो दो, ठीक है। अब सुनो मेरी बात को ध्यान से, N is equal to twenty five days आपके पास आ रहा है, ठीक। अब सुनिए, वो ये भी पूछ सकता था कि ये बताओ पहले कितने दिन लगते थे। हाँ, आपसे ये भी तो पूछ सकता है, जब 150 लोग काम पे आते थे हर एक दिन तो कितना टाइम लगता था, वो पूछ सकता था, पूछा नहीं है, ये आपका आंसर है, लेकिन पूछ सकता था ना कि पहले कितना टाइम लगता था, तब हम एन माइनस एट हम करते तो ट्वेंटी फाइव माइनस एट, ठीक है, तो यहाँ से पंद्रह माइनस सात और यहाँ से आ जाएगा कितना सत्रह, तो तब तब सत्रह दिन लगते थे, अब सत्रह से ज़्यादा आठ दिन पच्चीस दिन अब लगते हैं। This is the final answer, ठीक है। अब हम इसको क्लोज कर रहे हैं।